नमस्कार दोस्तों, yogesh Technical में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम इस वीडियो में दो फ्रोस्ट फ्री refrigerator की फॉल्ट फाइंडिंग करेंगे, जिसमें फॉल्ट यह है कि उसके ऊपर वाले कंपार्टमेंट में तो कूलिंग हो रही है लेकिन नीचे वाले में पूरी मात्रा में कूलिंग नहीं हो पाती और हमारा refrigerator काफ़ी ज़ोरदार करंट भी मारता है। आज इसमें दो refrigerator के अंदर हम ये फॉल्ट फाइंडिंग करेंगे और हम वो उन सभी संभावनाओं के बारे में जानेंगे जो इस फॉल्ट के दौरान हो सकती हैं और हमें उसे कैसे ठीक करना चाहिए, विशेषकर नए दोस्तों के लिए जो अभी इस लाइन में नए हैं। अभी आप देखिए इसकी जो कूलिंग कॉइल है उस पर काफ़ी मात्रा में बर्फ़ जमी हुई है। जब भी आप ऐसी फॉल्ट फाइंडिंग पर जाएं तो अगर आपको ये लग रहा है कि बर्फ़ काफ़ी मात्रा में जमी हुई है और आगे वाला जो उसका हमारा कवर है वो ध्यान से खोलिएगा, कई बार यह टूट जाता है, नहीं तो आप उसे गर्म पानी के साथ मेल्ट कर लीजिएगा अगर आपको उसी वक्त पर वो फॉल्ट फाइंडिंग करनी है, नहीं तो उसको थोड़ी देर के लिए खुला छोड़ दीजिएगा और बर्फ़ के पिघलने का इंतज़ार कीजिएगा। अभी ये दूसरा refrigerator है, इसमें भी यही समस्या है, लेकिन जो पहले वाला refrigerator दोस्तों वो काफ़ी ज़ोरदार करंट भी मारता है। उसका एक मुख्य कारण होता है उसका डीफ्रोस्ट हीटर। मैं आपको यह बताऊंगा कि अलग-अलग कंपनियों के refrigerator में हीटर भी अलग-अलग तरह के होते हैं और आपको हीटर बदलते हुए क्या-क्या बातें ध्यान में रखनी चाहिए ताकि आपको आगे कोई प्रॉब्लम ना आए, क्योंकि समस्या कई बार यह उत्पन्न हो जाती है कि हम सारा सामान बदल देते हैं फिर भी समस्या ज्यों की त्यों बनी रहती है, उस पर भी हम बातें करेंगे। सबसे पहले हमने पावर कोड हटा देनी है, यानी कि fridge की वायर को हटा दीजिए प्लग से और हीटर की कंटिन्यूटी चेक कीजिए। अगर हीटर की कंटिन्यूटी हमारे मल्टीमीटर में आ रही है तो इसका मतलब कि हमारा हीटर ठीक प्रकार से जुड़ा हुआ है, यानी उसका सर्किट पूरा है। लेकिन अगर आपको मल्टीमीटर में कुछ साइन नज़र नहीं आ रहा, कोई भी हरकत नहीं हो रही, तो आपको हीटर को बाहर निकालना होगा, क्योंकि आपका जो हीटर एलिमेंट है वो बीच से ब्रेक हो चुका है या कोई वायर उससे डिस्कनेक्ट हो चुकी है। और अगर करंट मार रहा है तो आप समझ लीजिए कि उसकी कांच वाली ट्यूब टूट चुकी है। ड्रेन पीछे की तरफ आ रहा है, इससे यह साबित होता है कि हमारी ड्रेन पूरी तरह से ब्लॉक नहीं हुई और इस ड्रेन का भी काफ़ी महत्व होता है हमारे इस फॉल्ट फाइंडिंग के दौरान, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। हमने बर्फ़ को मेल्ट कर ले, कर लिया है पानी की सहायता से, हल्का गर्म पानी हमने यूज़ किया है। और अब हम हीटर को बाहर निकालेंगे उसकी असेंबली से, जो कि कवर्ड होता है, एक इस्पात की असेंबली होती है, उसमें ही वो फिक्स होता है हीटर और उसी में वो लगा होता है। यही जगह होती है हमारे इस डीफ्रोस्टिंग हीटर की।
इसका मुख्य कार्य होता है कि जब हमारा डीफ्रोस्ट टाइमर हीटर मोड पर आता है तो ये हीटर चालू होकर इस बर्फ़ को पिघला देता है। और अभी आप देखिए हीटर की जो कांच वाला आवरण है वो पूरी तरह से टूट चुका है। इसी वजह से हमारे पूरे fridge में करंट तोड़ रहा है, जो घातक सिद्ध हो सकता है। दोस्तों, ये हीटर बार बार क्यों टूटता है उस पर भी हम बातें करेंगे। अभी हमारा मुख्य उद्देश्य है इस हीटर को रिप्लेस करना, लेकिन हीटर को रिप्लेस करने से पहले आपको इसके साइज़ को माप लेना चाहिए, क्योंकि अलग-अलग कंपनियों के refrigerator में अलग-अलग तरह के हीटर यूज़ किए जाते हैं और उनका साइज़ भी अलग-अलग होता है। वो भी मैं आपको आगे दिखाऊंगा। अभी आप जो हीटर देख रहे हैं ये कांच की नली में एक एलिमेंट को फिक्स कर दिया जाता है जो कि पूरी तरह से वाटरप्रूफ होता है। लेकिन कई बार क्या होता है कि इसका जो कांच की नली है उस पर दबाव ज़्यादा पड़ जाने से ये टूट जाता है और अक्सर वह कई बार इसलिए भी होता है कि हम जब पुराना हीटर का रिप्लेसमेंट करते हैं तो उसका जो कांच है उसके जो टुकड़े हैं वो पूरी तरह से बाहर नहीं निकाल पाते। वो मैं आपको आगे दिखाऊंगा। अभी हम इसकी पैमाइश कर रहे हैं कि हमें 9 इंच लंबा हीटर यूज़ करना है या 10 इंच या 12 या 15। इसका साइज़ अलग अलग होता है, इसलिए आपको ये साइज़ माप लेना चाहिए। अभी आप देखिए इसमें जंग लगा हुआ है और पीछे वाले कांच के टुकड़े अगर हम नहीं निकालेंगे तो फिर दोबारा से आपका ये एलिमेंट टूट जाएगा, क्योंकि जब बर्फ़ का दबाव कई बार ज़्यादा पड़ जाता है तो ये टूट जाता है। इसका एक मुख्य कारण यह भी होता है, इसलिए इस कंपार्टमेंट को पूरी तरह से साफ़ कर दीजिएगा नया हीटर लगाने से पहले, नहीं तो आपका ये नया वाला हीटर भी टूट जाएगा। और अच्छी तरह से आपको टेपिंग करना है, ये ध्यान में रखिएगा। अभी हम नए वाले हीटर को रिप्लेस कर रहे हैं। साफ़ सफाई हमने कर दी है, ध्यान से आपको सभी वायरिंग करनी है। अभी ज़्यादा रोशनी नहीं है इस क्लिप में, इसलिए आप ध्यान से इसे देखिएगा। रिप्लेस करते हुए आपको कोई भी जोड़ ओपन नहीं छोड़ना है, उस पर अच्छी तरह से टेपिंग करनी है, वाटरप्रूफ टेपिंग करनी है। अगर आप वायर को काट कर लगा रहे हैं और अगर जैक सीधे लगा रहे हैं तो उससे अच्छी कोई बात नहीं है, विशेषकर नए दोस्त। लेकिन दोस्तों कई बार समस्या क्या होती है कि हम सब कुछ बदल देते हैं लेकिन फिर भी हमारा refrigerator नीचे कूलिंग नहीं कर पाता। वो भी वजह मैं आपको आगे बताऊंगा। उन मुख्य वजहों में से एक वजह ये है कि आपके डीफ्रोस्ट हीटर का काम ना करना। तो हमने इसे रिप्लेस कर दिया है और हम उसके बाद refrigerator को चालू कर देंगे। लेकिन एक बात हमेशा आप ध्यान में रखिएगा, जब भी आप किसी ऐसे केस पर काम कर रहे हो तो ये इंश्योर कर लीजिएगा कि आपके इस refrigerator में सारे डक्टों में जमी हुई बर्फ़ पिघल चुकी हो। अगर किसी भी डक्ट में बर्फ़ जमी हुई है और आप हीटर रिप्लेस करने के बाद fridge को चालू कर दोगे उसी वक्त, तो आपकी कूलिंग फिर भी नहीं हो पाएगी। जब तक पीछे ड्रेन में से पानी आना सुनिश्चित ना हो तब तक आप refrigerator को चालू ना करें नया हीटर रिप्लेस करने के बाद। अब नीचे कूलिंग ना होने का आ, और अन्य कारण और वो मैं आपको बताऊंगा। अभी ये दूसरा refrigerator है, ये एलजी कंपनी का है। इसमें मैं आपको वो एक हीटर भी दिखाऊंगा जो दूसरी तरह का है, अभी आप देखिएगा। इसकी भी बर्फ़ को हमें मेल्ट करना पड़ेगा। दोस्तों, हीटर के बाद आपका जो बायोमेटल होता है हमारी सेक्शन लाइन पर लगा होता है कूलिंग कोयल के, वो ख़राब हो सकता है, इसलिए आपको इसे भी रिप्लेस कर देना चाहिए अगर आपका हीटर पूरी तरह से ठीक है तो। एक कारण ये मुख्य हो सकता है, इसलिए आप उसी कंपनी का बायोमेटल ओरिजिनल रिप्लेस कर दीजिए उस refrigerator में, तो आपकी ये समस्या सोल्व हो जाएगी। ये वो हीटर का दूसरा रूप है जो एल्युमिनियम की एक नली में कैद होता है, जिसे हम ड्राई एलिमेंट कहते हैं, और ये एलजी कंपनी में अधिकतर इस प्रकार का हीटर आता है। हीटर कंटिन्यूटी आप चेक कर लीजिए इसके जैक से, आप जो प्रोसीजर हमने पीछे वाले क्लिप में अपनाया था, अगर कंटिन्यूटी में रीडिंग्स आ रही हैं तो इसका मतलब आपका एलिमेंट बिल्कुल ठीक प्रकार से है। और अगर रीडिंग नहीं आ रही तो आपको हीटर रिप्लेस करना पड़ेगा, लेकिन इस केस में रीडिंग बिल्कुल ठीक प्रकार से आ रही है। अब हम इसके बायोमेटल और उसके बाद इसके टाइमर को भी बदलेंगे। अगर आपके refrigerator में नीचे कूलिंग नहीं आ, दोस्तों अगर आपका double door refrigerator का जो हमारा एवेपोरेटर यानी कूलिंग कोयल है, अगर वो पूरी तरह से बर्फ़ से ढक जाएगी तो वो अपनी क्षमता से कूलिंग नहीं कर पाएगा। इसलिए इसमें ये सभी कंपोनेंट इसी प्रोसीजर के लिए लगाए होते हैं ताकि हमारा ये फिन्स बिल्कुल क्लीन रहे और इसमें हवा का आवागमन पूरी तरह से होता रहे, जिससे कि कूलिंग पूरी तरह से पूरे fridge के अंदर होती रहेगी। बायोमेटल बदलने के बाद आपको इसके डीफ्रोस्ट टाइमर पर फोकस करना है। वो भी अलग-अलग तरह के होते हैं, किसी में मैकेनिकल डीफ्रोस्ट टाइमर होता है और किसी में इलेक्ट्रॉनिक डीफ्रोस्ट टाइमर होता है, जिसे हम पीसीबी या मदरबोर्ड भी कहते हैं, जो अभी आप साइड में देख रहे हैं। इन दोनों को भी रिप्लेस कर दीजिए, क्योंकि ये भी डीफ्रोस्ट शेड्यूल को पूरा नहीं कर पाते, जिससे हमारे इस ऊपर कूलिंग कोयल में पूरी मात्रा में बर्फ़ जमने लग जाती है और हमारे पूरे fridge में कूलिंग नहीं हो पाती। सेम टू सेम आपको डीफ्रोस्ट टाइमर रिप्लेस करना है या same to same PCB replace करनी है, उसमें कोई फेरबदल मत कीजिएगा, नहीं तो हमें इसमें आगे चलकर प्रॉब्लम हो सकती है। तो दोस्तों ये थी फॉल्ट फाइंडिंग। अगर आपके फ्रोस्ट fridge refrigerator में नीचे की तरफ कूलिंग नहीं हो रही, जो दोस्त नहीं है वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कर दीजिएगा और चैनल को Subscribe करना भी मत भूलिएगा। धन्यवाद।